Hello everyone, so welcome to one more video. और आज के इस वीडियो में हम एक numerical सॉल्व करने जा रहे हैं जो कि बेस्ड है आपका buoyancy के ऊपर। तो बहुत आसान सा numerical आप लिखा हुआ देख सकते हैं, wooden block of width 2 metre depth 1.5। तो मैंने वुडन ब्लॉक यहाँ पे बना दिया है, इसकी विथ ये 2 मीटर है और इसकी जो डेप्थ है 1.5 मीटर है। लेंथ 4 मीटर और लेंथ इस पेपर के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो गई। Find the volume of water displaced in the position of center of buoyancy. Specific gravity of the wooden block is 0.7. ठीक है, तो आपको क्या क्या दिया है इसमें? स्पेसिफिक ग्रेविटी दी है वुडन ब्लॉक की। अब स्पेसिफिक ग्रेविटी को आप डेंसिटी में चेंज कर सकते हैं सीधा 1000 से मल्टीप्लाई करके। तो डेंसिटी कितनी हो जाएगी? डेंसिटी ऑफ वुडन ब्लॉक, तो ये डेंसिटी आ जाएगी आपके 0.7 मल्टीप्लाइड बाई 1000, इसका मतलब 700 केजी पर मीटर क्यूब। ठीक है, अब हम निकाल लेंगे इसका वेट। बेसिकली ये सब कर क्यों रहे हैं, क्योंकि आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, है ना, कि इसका जो वेट है, है ना, मतलब जब ये इक्विलिब्रियम में होगा तो इसका जो वेट है वो किसके इक्वल होना चाहिए, amount weight of water displaced, है ना, ये वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड, यही तो buoyancy का प्रिंसिपल कहता है। तो सबसे पहले हम इसका वेट निकाल लेते हैं। तो वेट ऑफ वुडन बॉक्स, ठीक है, तो वुडन बॉक्स का वेट क्या हो जाएगा? वेट के लिए आप क्या कर सकते हैं, specific weight multiplied by volume. ठीक है, specific weight multiplied by volume. तो स्पेसिफिक वेट क्या होता है, रो इंटू जी और वॉल्यूम वी। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ निकाल के। तो W weight of wooden box, ठीक है, बॉक्स इक्वल्स आ जाएगा आपका रो की वैल्यू इसके, हाँ आपको ध्यान रखना है डेंसिटी किसका लेना है, वुडन बॉक्स का। तो वुडन बॉक्स की डेंसिटी कितनी है, 700, जी की वैल्यू 9.81 और इसका वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, length into width into height. तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा 2 इंटू 1.5 इंटू लेंथ कितना, 4। इसको सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से। तो 700 मल्टीप्लाइड बाई 9.81 मल्टीप्लाइड बाई 2 इंटू 1.5 इंटू 4, ओके, तो ये आ गया आपका वेट 82404 न्यूटन। ठीक है, अब इसके इक्विलिब्रियम के लिए, फॉर इक्विलिब्रियम जो आपका buoyancy force है, है ना, buoyancy force ऑब्वियसली कैसा लग रहा होगा, वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन, और वेट कैसा लगेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन। तो buoyancy force या buoyancy force should be equals to weight of wooden box.
ठीक है, अब वुडन बॉक्स का वेट हम निकाल चुके हैं, ठीक है, वुडन बॉक्स का वेट निकाल चुके हैं, अब उनको निकालना buoyancy force. तो buoyancy force भी निकला एक तरह से, हो गए। अब buoyancy force एक क्या होता है, buoyancy force इक्वल्स होता है वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस, ठीक है। तो वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस यदि मैं निकालना चाहूँ तो वेट कैसे निकलेगा, स्पेसिफिक वेट, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफिक वेट किसकी बात कर रहे हैं हम, लिक्विड की स्पेसिफिक वेट की, और यहाँ पे हमने किसकी स्पेसिफिक वेट की बात की है, वुडन बॉक्स का, स्पेसिफिक वेट इनटू वॉल्यूम, ठीक है। और यहाँ पे ये वॉल्यूम वुडन बॉक्स की बात की है, ठीक है, यहाँ पे जो वॉल्यूम बात कर रहे हैं ये लिक्विड की बात कर रहे हैं, डब्ल्यू एल लिख देता हूँ यहाँ पे, इक्वल्स, ये buoyancy force आ गया। buoyancy force मैं दोबारा से बोल देता हूँ क्या होता है, वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस, तो ये लिक्विड का स्पेसिफिक वेट हो गया, ये वॉल्यूम हो गया, स्पेसिफिक वेट में वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करेंगे तो वेट निकल आएगा, ठीक है। ये किसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा, है ना, इक्विलिब्रियम के लिए buoyancy force इक्वल्स वेट, तो eight two four zero four. अच्छा, वेट के लिए क्या हो जाएगा, rho into G into V L, eight two four zero four. अब रो वाटर, वाटर की डेंसिटी वन थाउजेंड, जी की value nine point eight one into V L, V L क्या है, volume of liquid displace eight two four zero four, तो वी एल क्या आ जाएगा आपका eight two four zero four upon one thousand multiplied by nine point one. तो यहाँ पे एट फोर जीरो फोर है इसके, इसको डिवाइड कर देते हैं वन थाउजेंड से, फिर डिवाइड कर दिया आपने नाइन पॉइंट एट वन से, तो ये आ गया वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम कितना आ गया, we equals आ गया एट पॉइंट फोर, ऑब्वियसली इसकी यूनिट क्या होगी, मीटर का क्यूब, ठीक है, ये आ गया। अब आपको सेंटर ऑफ buoyancy निकालना, तो बेसिकली सेंटर ऑफ buoyancy क्या रिप्रेजेंट करता है, सेंटर ऑफ buoyancy आपका रिप्रेजेंट करता है कि ये, ये जैसे मान लो एच है फ्री सरफेस से इसके बॉटम एज की डिस्टेंस, ठीक है। तो ये जो buoyancy force क्या होता है, buoyancy force होता है इस पूरे जो वॉल्यूम, ये पूरा जो वुडन बॉक्स है इसने कितना वॉल्यूम डिस्प्लेस किया होता है, ऑब्वियसली इसका वॉल्यूम जो वॉल्यूम डिस्प्लेस होगा वो किसके बराबर होगा, इतने वॉल्यूम के बराबर होगा, ठीक है। तो जो buoyancy force का पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन क्या होता है वो कहलाता है सेंटर ऑफ buoyancy. तो ये हम किसी तरह एच निकाल रहे हैं, ठीक है, तो इस लिक्विड का ये लिक्विड है, ठीक है, इस लिक्विड का सेंटर कहाँ लाई करेगा, ऑब्वियसली इसका सेंटर एच अपॉन टू पे लाई करेगा। तो सबसे पहले हमको एच निकालना पड़ेगा। तो एच क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस हम निकाल चुके हैं, ये कितना एट पॉइंट फोर मीटर क्यूब। अब ये हम इसके हिसाब से निकालें तो ये कितना हो जाएगा, टू मल्टीप्लाइड बाई एच और इसकी लेंथ इसके परपेंडिकुलर, तो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड, ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ गया आपका two multiplied by H multiplied by length, length कितना है फोर, इक्वल, इक्वल कितना आ जाएगा, आपने अभी निकाला eight point four, eight point four, ठीक है, अभी निकाला लिक्विड डिस्प्लेस, तो यहाँ से एच निकल आएगा, तो एच इक्वल्स आ जाएगा eight point four upon, upon four into two, तो ये एट से इसको डिवाइड कर दो तो ये आ गया आपका एच की वैल्यू आ गई वन पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है, ये एच आ गया। तो सेंटर ऑफ buoyancy क्या होगा, सेंटर ऑफ buoyancy ये क्या होगा एच अपॉन टू, इसका मतलब ये one point zero five upon two, तो ये वैल्यू आ गई zero point five two five metre.